नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज का सेशन रहेगा साथियों 3 जनवरी 2024 Rajasthan Current Affairs का। इस सेशन में साथियों जितने ही महत्वपूर्ण प्रश्न बनेंगे वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथियों उन प्रश्नों से जुड़े जो महत्वपूर्ण तथ्य आपसे पूछे जा सकते हैं उन पर भी मैं आपके साथ जानकारी साझा करूंगा। और उसके बाद देखेंगे अपने साथियों सुजस सार, यानी सुजस में जिन भी योजनाओं का प्रकाशन होता है साथियों उनसे प्रश्न पूछे जाते हैं। और उसके बाद अपने साथियों राजस्थान जीके के पांच महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखेंगे जो पुराने एग्जाम के अंदर आए हुए होंगे। आपको ये सेशन पसंद आए तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसे जरूर शेयर कीजिएगा। तो शुरुआत करेंगे साथियों सेशन की। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा है, पटियाला में आयोजित राष्ट्रीय पैरा तीरंदाजी प्रतियोगिता में कंपाउंड कैटेगरी के अंदर श्याम सुंदर ने कौन सा पदक जीता है? तो आंसर रहेगा स्वर्ण जीता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, पूछा जा सकता है आपसे। आपसे पूछा गया है कि पटियाला में आयोजित राष्ट्रीय पैरा तीरंदाजी के अंदर कंपाउंड कैटेगरी के अंदर श्याम सुंदर ने कौन सा पदक जीता है? तो आंसर रहेगा स्वर्ण पदक इन्होंने जीता है। कंपाउंड कैटेगरी के अंदर प्रेम कुमावत व श्याम सुंदर ने साथियों स्वर्ण पदक जीता है। वहीं इन्होंने व्यक्तिगत जो कैटेगरी थी उसके अंदर श्याम सुंदर ने कांस्य पदक जीता है। और इनका आपसे पूछे संबंध कहां से रहेगा, तो साथियों इनका संबंध रहेगा अपने बीकानेर से। ये इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछेगा इनका संबंध कहां से रहेगा तो आंसर होना चाहिए बीकानेर से। यानी कंपाउंड कैटेगरी के अंदर प्रेम कुमावत व श्याम सुंदर ने स्वर्ण पदक जीता है और वहीं व्यक्तिगत कैटेगरी के अंदर श्याम सुंदर ने कौन सा पदक जीता है, तो आंसर रहेगा कांस्य पदक जीता है। इनका संबंध रहेगा बीकानेर से। प्रतियोगिता का आयोजन कहां पर किया गया था? पटियाला के अंदर किया गया था। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, सैन्य डेजर्ट अभ्यास साइक्लोन 2024 का आयोजन कहां किया जा रहा है? तो आंसर रहेगा अपने राजस्थान के अंदर किया जा रहा है। सैन्य डेजर्ट अभ्यास साइक्लोन 2024 का आयोजन कहां पर किया जा रहा है? तो आंसर रहेगा राजस्थान के अंदर साथियों इसका आयोजन किया जा रहा है। ये अपने को याद रखना है। कब से कब किया जा रहा है? तो 2 जनवरी से 15 जनवरी, 2 जनवरी से लेकर 15 जनवरी के बीच में इसका आयोजन किया जा रहा है। भारत और कौन से देश के बीच आपसे पूछे, भारत व यूएई के बीच में इसका आयोजन किया जा रहा है। आपसे पूछेगा सैन्य डेजर्ट अभ्यास साइक्लोन 2024 का आयोजन कहां पर किया गया, तो आंसर हो जाना चाहिए आपका राजस्थान में। किन दो देशों के बीच? भारत व यूएई के बीच आयोजित किया गया। कब से कब? 2 जनवरी से लेकर 15 जनवरी 2024 के बीच इसका आयोजन है जो किया गया है। इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, अकोला महाराष्ट्र में आयोजित है सड़सठवीं राष्ट्रीय विद्यालय अंडर सत्रह मुक्केबाजी में राजस्थान के मुक्केबाजों ने कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो आंसर रहेगा एक स्वर्ण पदक है राजस्थान के मुक्केबाजों ने जीता है। कुल साथियों पांच पदक जीते थे। कुल कितने पदक जीते थे? तो आंसर हो जाएगा पांच पदक जीते थे, जिसमें से एक गोल्ड होगा, दो रजत व दो कांस्य। अपने को इतना याद रखना है कि आपसे पूछे टोटल कितने पदक जीते हैं। महाराष्ट्र में आयोजित सड़सठवीं विद्यालय अंडर सत्रह मुक्केबाजी में राजस्थान के मुक्केबाजों ने कितने पदक जीते? तो आंसर हो जाएगा पांच पदक अपने नाम किए थे। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, प्रदेश में झाबरमल शर्मा की स्मृति में व्याख्यान माला के तहत सर्जनात्मक साहित्य पुरस्कारों में कहानी में प्रथम पुरस्कार चेतन स्वामी को दिया गया। इनका संबंध किस जिले से है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है रहेगा साथियों। आपसे पूछा है कि प्रदेश में झाबरमल शर्मा की स्मृति व्याख्यान माला के तहत सर्जनात्मक साहित्य पुरस्कारों में कहानी के अंदर प्रथम पुरस्कार है जो चेतन स्वामी को दिया गया। इनका संबंध है तो साथियों रहेगा बीकानेर से, और इनका संबंध है बीकानेर के डूंगरगढ़ से चेतन स्वामी का। अब इनकी कविता है, वो कहानी है, वो कौन सी है? तो आंसर रहेगा मकान के लिए दिया गया। इनकी जो कहानी है वो कौन सी है? मकान के लिए इन्हें साथियों प्रथम पुरस्कार दिया गया। वहीं कविता में प्रथम पुरस्कार दिया गया है सोमनाथ शर्मा को, ये अपने को याद रखना है। कविता में किसको दिया गया है? तो आंसर हो जाएगा सोमनाथ शर्मा को दिया गया है। इनकी कविता है एक आंसू, उसके लिए इनको प्रथम पुरस्कार दिया गया है। आपको याद रखना है कहानी में प्रथम पुरस्कार दिया गया है चेतन स्वामी को। इनकी कहानी कौन सी है? तो मकान के लिए। और वहीं कविता में प्रथम पुरस्कार दिया गया है सोमनाथ शर्मा को, और उनकी कविता है एक आंसू के लिए दिया गया है साथियों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि देश की सबसे लंबी पानी की सुरंग प्रदेश में कहां बनाई जा रही है? तो आंसर रहेगा झालावाड़ से बारां के बीच में बनाई जा रही है। देश की सबसे लंबी पानी की सुरंग प्रदेश में कहां पर है? झालावाड़ से बारां। और इसकी जो आपसे लंबाई पूछे वो कितनी रहेगी? 8.5 किलोमीटर इसकी लंबाई साथियों रहेगी, ये अपने को याद रखना है। इनकी लंबाई कितनी रहेगी? 8.75 किलोमीटर इसकी लंबाई रहेगी। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत देश की पहली इमरजेंसी हवाई पट्टी किन जिलों की सीमा पर है बनाई गई है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत देश की पहली इमरजेंसी हवाई पट्टी किन जिलों की सीमा पर बनाई गई है? तो आंसर रहेगा बाड़मेर और जालोर की सीमा पर बनाई गई है। यह पट्टी अड़गांव, बाड़मेर, जालोर की सीमा पर बनाई गई है। पाकिस्तान बॉर्डर से महज 40 किमी की दूरी पर है, यानी जो पाकिस्तान का बॉर्डर है उससे महज 40 किमी दूर यह हवाई पट्टी है जो साथियों बनाई गई है बाड़मेर जालोर की सीमा पर और अड़गांव बाड़मेर जालोर की सीमा पर इसको बनाया गया है। ये अपने को याद रखना है। प्रोजेक्ट पूछे तो भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत साथियों। तो साथियों ये हो गए अपने करंट अफेयर्स के महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अब अपने सुजस सार देख लेते हैं, उसमें क्या है? सम्मान, मुस्कान और समाधान, यानी मुख्यमंत्री जी हैं जो साथियों जो भी समस्या लेकर उनसे मिलने आ रहा है उनका समाधान करने का आश्वासन दे रहे हैं। वहीं कैबिनेट मंत्री श्री गहलोत ने, अविनाश गहलोत जी हैं, इन्होंने क्या है पदभार है जो ग्रहण किया है, उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। इसके अलावा साथियों नव नियुक्त मुख्य सचिव श्री सुधांश पंत ने कार्यभार संभाला है, ये इंपॉर्टेंट है। राज्य के नव नियुक्त मुख्य सचिव श्री सुधांश पंत ने सोमवार को शासन सचिवालय स्थित सचिव कक्ष में है जो कार्यभार संभाला है, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। कार्य ग्रहण के बाद मुख्य सचिव ने भारत सरकार और राजस्थान सरकार द्वारा संचालित जन कल्याणकारी योजनाओं के बेहतर कार्य के लिए उन्होंने कहा कि मैं प्रतिबद्ध रहूंगा। इसके अलावा विधानसभा अध्यक्ष से नौ वर्ष पर लोगों ने है जो मुलाकात की, उसका भी फोटो इसमें दिखा रखा है कि वासुदेव नानी से है जो लोगों ने नए साल पर मुलाकात है जो की है। तो ये साथ साथियों सुजस सार। अब अपने राजस्थान जीके के जो पांच महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखते हैं पुराने एग्जाम के अंदर आए हुए, वो देखते हैं। पहला क्वेश्चन उसमें पूछा था कि राजस्थान के प्रसिद्ध पखवाज वादक कौन है, तो आंसर रहेगा पंडित पुरुषोत्तम दास हैं। कौन है? पंडित पुरुषोत्तम दास हैं। राजस्थान मूल के प्रख्यात शास्त्रीय वादक हैं राम नारायण तथा सुल्तान खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है, तो इनका संबंध साथियों रहेगा सारंगी। ये सभी साथियों क्वेश्चन पुराने एग्जाम के अंदर आए हुए हैं तो वहां से रिपीट भी हो सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है जहूर खान किस लोकवाद से संबंधित है, तो ये भपंग से रहेंगे। आपसे पूछा है जहूर खान किस लोकवाद से संबंधित है, तो आंसर रहेगा भपंग से। किस लोकवाद में महारत होने से साकार खान को 2012 में पद्म श्री से सम्मानित किया गया था, तो आंसर रहेगा कमाए चाह के अंदर इनको महारत हासिल थी, तब इसलिए इनको साथियों क्या दिया गया था, 2012 के अंदर इनको पद्म श्री दिया गया था। अब अपने साथियों जो कल करंट अफेयर्स पढ़ा था राजस्थान का, उसका रिवीजन कर लेते हैं। सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष अरविंद पनगड़िया को बनाया गया है, इनका संबंध प्रदेश के किस जिले से है, तो आंसर रहेगा भीलवाड़ा से है। राजस्थान के मुख्य सचिव कौन बने हैं, तो आंसर होगा सुधांश पंत बने हैं। प्रदेश में 11 से 14 जनवरी तक बर्ड फेस्टिवल का आयोजन कहां पर किया जाएगा, तो आंसर होगा उदयपुर के अंदर। नोएडा में आयोजित सातवीं एलिट महिला राष्ट्रीय सीनियर मुक्केबाजी चैंपियनशिप के अंदर प्रदेश की किस खिलाड़ी ने स्वर्ण जीता, तो आंसर रहेगा ललिता ने साथियों है जो स्वर्ण पदक अपने नाम किया था। तो साथियों इस सेशन में मैंने आपके साथ Rajasthan Current Affairs के महत्वपूर्ण क्वेश्चन शेयर कर दिए।
इसके अलावा सुजस सार भी जो महत्वपूर्ण बन रहा था उसके बारे में जानकारी शेयर कर दी। और राजस्थान जीके के पांच महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो पुराने एग्जाम के अंदर आए हुए थे वो भी देख लिए, और जो कल अपने करंट अफेयर्स पढ़ा था उसका भी रिवीजन कर लिया। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में साथियों पीडीएफ का लिंक होगा, वहां से आप आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे। सेशन आपको पसंद आया है तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसे जरूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद साथियों।